असलाम अल्कम आज मैंने बनाया है बैगर आलू जो के रोटी के साथ बहुत मज़ेदार लगते हैं आलू बैगर एक एक किलो लिया है आदा किलो ट्माटर हाफ कब ऑईल लिया है दो प्याज हरी मिर्चे हलका सा इसको फ्राइए कर ले अधर प्लेसन का पेस्ट वन डेपली स हलका हलका फ्राइए करके अब मैंने इसमें मसाले डाने जीरा कुटी मिर्चे नमक मेधी दाना कलोंजी हींग और हल्थी वन टेबिल स्पून मैंने सब कॉंटेटी ही है सेम और इसको मैंने इसमें डाल दी है अब आदा किलो ट्माटर कट करके मैं इसको भून लोंगे डग कर इसको पकाएं ताकि ट्माटर गल जाएं जब ट्माटर गल जाएं और अलू पर आज़ाएं मसाला रड़ी हो गया है अब इसमें आलू और बैगर एड़ कर लें आलू और बैगर डाल कर अच्छे से मिक्स कर लें और इसको डग कर पकाएं इसमें ही पानी सबजी कर निकलता है जिससे ये गल जाएगा जब ऑईल उपर आ जाए तो इसके उपर हरा दन्या हरे मेर्चे डाल करें बहुत मज़दार ये बनते हैं और रोटी के साथ भी बहुत अच्छा लगता है और राइस के साथ भी अपर इसको खाएं तो बहुत मज़दार लगता है